हेलो एवरीवन, मेरा नाम है अनुज और आप देख रहे हैं gizmo gyan. दोस्तों, जियो के बाद अब एयरटेल भी मार्केट में आ गया है। जियो अपना डी टी एच लॉन्च करने वाला है, उससे पहले एयरटेल ने अपना Airtel internet TV लॉन्च कर दिया है। ये देखिए, आपको Airtel Internet TV इस तरह से मिलता है। फ्रंट साइड में आपको इसमें यू एस बी पोर्ट भी दिया गया है, बाकी सब इंडिकेटर्स हैं, उसके बाद पावर बटन है, साथ में एंड्रॉयड का लोगो भी यहाँ लगाया गया है। ये एक एंड्रॉयड टीवी है, इसमें आपको ब्लूटूथ भी इनबिल्ट मिलता है, साथ में ये फोर के स्क्रीन के लिए भी कैपेबल है। ब्लूटूथ से आप गेम पैड भी कनेक्ट कर पाओगे, साथ में आप पेन ड्राइव या माइक्रो एस डी कार्ड लगाकर लाइव टीवी भी रिकॉर्ड कर सकते हो। इसमें Netflix, YouTube, Google Play Games, Airtel movies सब प्रीलोडेड हैं। Google Play Store भी इसमें आपको मिलेगा, आप और गेम्स एंड एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर पाओगे। और इसमें क्रोमकास्ट का फीचर भी इनबिल्ट है, आप अपने मोबाइल की स्क्रीन बड़ी आसानी से टीवी पे मिरर कर पाओगे। ऑप्शंस तो आपको बहुत मिलती हैं इसमें। लेफ्ट साइड में आपको micro S D card slot मिलता है, जिसमें आप एप्लीकेशन इंस्टॉल कर सकते हो। राइट साइड पे हमें कार्ड स्लॉट दिया गया है। जब भी हम कोई डी टी एच कनेक्शन लेते हैं तो उसके साथ एक कार्ड मिलता है, वो कार्ड इसमें इंसर्ट होगा। बैक साइड में इसमें हमें सभी पोर्ट्स मिल जाते हैं जो एक नॉर्मल सेट टॉप बॉक्स में होते हैं। साथ में इसमें U S B three point zero दिया गया है एंड ईथरनेट पोर्ट भी दिया गया है इंटरनेट कनेक्ट करने के लिए। वैसे तो इसमें इनबिल्ट वाईफाई भी दिया गया है, लेकिन अगर आप डायरेक्ट केबल लगाना चाहो तो आप ईथरनेट पोर्ट भी यूज़ कर सकते हो। किसी भी इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर के साथ आप इसे यूज़ कर सकते हो। मिनिमम इंटरनेट की speed four M B P S तक होनी चाहिए, तभी आप इसका ठीक से मज़ा ले पाओगे। इसके साथ एक डिश एंटीना भी लगाया जाएगा, ताकि अगर आपका इंटरनेट ठीक ना चल रहा हो तो भी आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, आप ठीक से टीवी देख पाएँ। ये इसका रिमोट है, ये ब्लूटूथ रिमोट है। अपने सेट टॉप बॉक्स से आप इसे ब्लूटूथ से कनेक्ट कर पाएंगे। इसमें आर एफ वाला ऑप्शन भी दिया गया है। जब आप इसको टीवी पे यूज़ करेंगे तो आर एफ वाला ऑप्शन यूज़ होगा। अगर आप इसको सेट टॉप बॉक्स के साथ यूज़ करते हैं तो आपको ब्लूटूथ से ही कनेक्ट करना पड़ेगा। इसमें इनबिल्ट MICROPHONE भी दिया गया है, आप अपनी वॉइस कमांड से टीवी को कंट्रोल कर पाओगे। ये सेट टॉप बॉक्स आपके नॉर्मल टीवी को स्मार्ट टीवी में कन्वर्ट कर देगा। अब बात करते हैं प्राइसिंग की। अगर आप इसे तीन महीने की सब्सक्रिप्शन के साथ लेते हो तो आपको फोर ट्रिपल नाइन पे करने होंगे तीन महीने के लिए, और अगर आप इसे ट्वेल्व मंथ के लिए लेते हो तो आपको सेवन ट्रिपल नाइन देने होंगे। अगर आप पहले एयरटेल डी टी एच यूज़ नहीं कर रहे तो आप इसे अमेज़न से ले सकते हो, अमेज़न पे ये अवेलेबल है। और अगर आप पहले एयरटेल के कस्टमर हैं, आप एयरटेल डी टी एच यूज़ कर रहे हैं, तो आपको एक नंबर दे रहा हूँ मैं स्क्रीन पे, उस पर आपको मिस कॉल देनी होगी, एयरटेल की तरफ से आपको कॉल आ जाएगा। इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से चेक कर सकते हो। साथ में कुछ और भी ऑफर दे रहा है Airtel internet T V Airtel broadband users के लिए, उस ऑफर की डिटेल भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां से चेक कर सकते हो। बाकी इसको लेने से पहले आप एक महीना अभी जियो डी टी एच का वेट कर लीजिए, क्योंकि इसके लिए हमें सेवन ट्रिपल नाइन पे करने हैं ट्वेल्व मंथ्स के लिए। I am sure Jio D T H इससे बहुत कम प्राइस में लॉन्च होगा।
अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए लेटेस्ट अपडेट से रिलेटेड वीडियो लाता रहूँगा। Thanks for watching this video.